Hello friends, welcome to my channel my unique academy. Friends, आज के इस वीडियो में हम लोग Sri Aurobindo Ghosh के biography के बारे में डिस्कस करेंगे। इसको हम दो पार्टों में पढ़ेंगे। फर्स्ट पार्ट आज मैं अपलोड कर दूंगा, सेकंड पार्ट इसके बाद में। Sri Aurobindo Ghose biography, ध्यान से समझिएगा इसको। Sri Aurobindo Ghosh was born in present day Kolkata on 15 August 1872. Sri Aurobindo Ghosh का जन्म वर्तमान कोलकाता में हुआ था 15 अगस्त 1872 को। Son to Krishnadhan Ghosh and Swarnalata Devi. इनके पिताजी जो थे उनका नाम था कृष्णधन घोष। अब देखिए यहाँ धुन लिखा हुआ है तो इसको हम धन बोलेंगे। कहीं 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 डी एच ए एन लिखा होता है तो वो भी सही है, डी एच यू एन लिखा है तो वो भी सही है। तो इनके पिता थे कृष्णधन घोष एंड, एंड स्वर्णलता देवी, और इनकी माता कौन थी? Swarnalata Devi. Aurobindo Ghosh was born into a rich family. Aurobindo Ghosh का जन्म एक अमीर परिवार में हो, हुआ था, आप कह सकते हैं रिच फैमिली थी इनकी family. And his father believed, और इनके पिताजी विश्वास करते थे द इंग्लिश कल्चर, इंग्लिश संस्कृति में, यानी जो अंग्रेजी संस्कृति है उसमें इनके पिताजी विश्वास करते थे। वे ऑफ लिविंग, और अंग्रेजी तौर तरीकों में विश्वास करते थे। And even the language to be superior, और यहाँ तक कि भाषा को भी सुपीरियर मानते थे। अरविंद घोष के जो पिता थे कृष्णधन घोष, ये अंग्रेजी संस्कृति में विश्वास रखते थे, अंग्रेजी के तौर तरीकों में विश्वास रखते थे, और यहाँ तक कि जो अंग्रेजी भाषा थी उसको भी सुपीरियर मानते थे। एंड मस्ट हैव, और अनिवार्य मानते थे। मस्ट हैव का मतलब अनिवार्य। अरविंद घोष के जो पिताजी थे वो मानते थे कि अंग्रेजी संस्कृति सही है और उनके रहने का जो तौर तरीका है वो भी सही है, उनकी लैंग्वेज सही है, और उनकी जो लैंग्वेज है यानी कि जो अंग्रेजी भाषा है वो सीखना सबके लिए मस्ट हैव है, अनिवार्य है। ऐसा मानना था अरविंद घोष के पिताजी की। अब देखिए अरविंद घोष का क्या मानना है। Aurobindo however did not agree with all that his father believed. हालांकि अरबिंदो उन सभी चीज़ों से एग्री नहीं थे जो इनके पिताजी मानते थे, यानी कि ये अपने पिताजी की बातों से सहमत नहीं थे।
His father was a physician, इनके जो पिताजी थे वो फिजिशियन थे, एंड मदर स्वर्णलता घोष, और इनकी माता स्वर्णलता घोष थी। तो ये तो मैंने बता ही दिया इनकी माता का नाम। इनके पिता कौन थे? फिजिशियन थे, ये भी जान लीजिए। Sri Aurobindo's elder brother Manmohan became a poet of considerable distinction and a professor of English. Sri Aurobindo Ghosh elder brother यानी अरबिंदो घोष के जो बड़े भाई थे मनमोहन, बड़े भाई का नाम क्या था? मनमोहन। बिकेम अ पोएट, वो एक कवि बन गए, ऑफ कंसिडरेबल डिस्टिंक्शन, काफ़ी प्रतिष्ठा वाले। कंसिडरेबल का मतलब होता है ज़्यादा या फिर काफ़ी, और डिस्टिंक्शन का मतलब होता है प्रतिष्ठा। तो काफ़ी प्रतिष्ठा के कवि बन गए कौन? अरबिंदो घोष के एल्डर ब्रदर मनमोहन, यानी एक श्रेष्ठ कवि बने। And a professor of English, और बाद में इंग्लिश के प्रोफेसर भी बन गए। ये तो इनके बड़े भाई की बात हो गई। His younger brother Barindra Kumar became revolutionary, इनका जो छोटा भाई था बरेंद्र कुमार नाम था, वो एक क्रांतिकारी बन गया। तो आपको मैंने इनकी पूरी फैमिली बैकग्राउंड बता दी कि इनके पिता क्या थे, इनकी माता कौन थी और इनके भाई क्या थे। फिर आगे देखिए, Sri Aurobindo's father had himself received his higher education in England. Sri Aurobindo's father, Aurobindo के पिताजी, had received, had himself received, इन्होंने स्वयं प्राप्त की थी हिज हायर एजुकेशन, अपनी उच्च शिक्षा इन इंग्लैंड, इंग्लैंड में, यानी कि अरविंद घोष के जो पिताजी थे इन्होंने अपनी उच्च शिक्षा की पढ़ाई इंग्लैंड से की थी। And wished his children to have an English education, यहाँ एन होगा, डी नहीं होगा। और चाहते थे कि इनके जो चिल्ड्रन हैं यानी बेटे हैं, इनके पुत्र हैं, वो भी इंग्लिश एजुकेशन को ग्रहण करें। अरविंद घोष के पिताजी ने चूँकि अपनी सारी उच्च शिक्षाएँ इंग्लैंड से प्राप्त की थी इंग्लिश में, इसलिए वो चाहते थे कि उनके जो बेटे हैं, उनके जो पुत्र हैं, वो भी इंग्लिश शिक्षा को प्राप्त करें, अंग्रेजी शिक्षा को प्राप्त करें। एज फार एज पॉसिबल, जहाँ तक संभव हो, अनकंटामिनेटेड अछूते रहें, बाय नेटिव वेज देसी तौर तरीकों एंड नेटिव स्पीच और देसी भाषाओं से। अनकंटेमिनेटेड मतलब अछूता होना, यानी कि गिरफ्त में ना होना। जैसे मैंने कहा कि मैं आपसे अनकंटेमिनेटेड हूँ, इसका मतलब आपकी मुझ तक पहुँच नहीं है, आपकी गिरफ्त में नहीं हूँ, आपसे अछूता हूँ, आप मुझे टच नहीं कर पा रहे हैं। तो इनके पिताजी चाहते थे अरविंद घोष के कि जो उनके बेटे हैं वो नेटिव वेज यानी देसी तौर तरीके एंड नेटिव स्पीच और देसी भाषाओं से अछूते रहें, यानी कि ये सारी चीज़ें इनके करीब ना आए। अब पता नहीं उनकी क्या सोच रही होगी उस समय अरविंद घोष के पिताजी की। वो चाहते थे कि हमारे तीनों पुत्र देसी भाषाओं से और देसी तौर तरीकों से दूर रहें और अंग्रेजी शिक्षा को अपनाएं। He accordingly sent Arvind, uh, Sri Aurobindo along with his brothers Manmohan and Benoy Bhushan to the Loreto Convent School at Darjeeling. He accordingly, और उन्होंने इसी अनुसार सेंट भेज दिया Sri Aurobindo, Aurobindo को अलॉन्ग विद his brothers, उनके भाइयों के साथ। अब भाइयों में कौन कौन थे? मनमोहन और बेनॉय भूषण। बेनॉय भूषण भी इनके भाई थे। तो अब चाहते थे कि अंग्रेजी शिक्षा ग्रहण करें, इसलिए उनके पिताजी ने तीन बेटों को यानी अरबिंदो को, मनमोहन को और बेनॉय भूषण को Loreto convent school at Darjeeling में भेज दिया। ये एक अंग्रेजी स्कूल है, लोरेटो कॉन्वेंट स्कूल दार्जिलिंग में था, अंग्रेजी स्कूल था। तो यहाँ पर भेज दिया कि ये जाएं और अंग्रेजी शिक्षा प्राप्त करें, अंग्रेजी तौर तरीके सीखें। दस इस प्रकार from the age of five, पाँच वर्ष की आयु से ही Sri Aurobindo moved mainly with English children, यानी कि पाँच वर्ष की उम्र से ही अरबिंदो ने अंग्रेजी बालकों के साथ रहे, यानी कि ये पाँच वर्षों से ही अंग्रेजी बच्चों के साथ रहने लगे। मूव्ड, मूव्ड का मतलब यहाँ पर है रहना शुरू कर दिया इन्होंने। अब चूँकि अंग्रेजी स्कूल में गए थे जहाँ पर अंग्रेजी अधिकारी, अधिकारियों के बच्चे ही पढ़ते थे। And learn to speak English, और अंग्रेजी बोलना शुरू कर दिया। शुरू से ही चूँकि ये चले गए अंग्रेजी स्कूल में, इसलिए इन्होंने अंग्रेजी बोलना शुरू कर दिया। As a matter of course, आदतन।
As a matter of course का मतलब होता है आदतन। शुरुआत में ही चले गए कॉन्वेंट स्कूल में और अंग्रेजी बच्चों के साथ पढ़ने लगे, तो इनकी आदत हो गई अंग्रेजी बोलने की। In 1879 Krishnadhan Ghosh took his sons to England and when he returned they were left there to continue their studies. अठारह सौ उन्यासी में कृष्णधन घोष अपने बच्चों को, अपने पुत्रों को इंग्लैंड ले गए। एंड when he returned, और जब वो लौटे, दे वर लेफ्ट दियर, तो वे उनको छोड़ आए वहीं पर, टू कंटिन्यू जारी रखने के लिए, देयर स्टडी उनकी पढ़ाई। कृष्णधन घोष अपने सभी पुत्रों को इंग्लैंड लेकर गए और जब कृष्णधन घोष इंग्लैंड से वापस लौटे तो अपने सभी बच्चों को, अपने सभी पुत्रों को वहीं पर छोड़ आए ताकि वो अपनी स्टडी को कंटिन्यू रख सके, यानी इंग्लैंड में पढ़ने के लिए छोड़ आए। फिर है फॉर फोर्टीन ईयर्स, चौदह वर्षों तक, फ्रॉम 1879 टू 1892, अठारह सौ उन्यासी से अठारह सौ बानवे तक, Sri Aurobindo lived in England, Aurobindo England में रहे। Where he has as well as his brothers insulated from the influence of the Indian and Indian ways, जहाँ पर वो और साथ ही साथ उनके भाई, वेयर जहाँ पर ही वो, एज वेल एज और साथ ही साथ हिज ब्रदर्स उनके भाई, इंसुलेटेड प्रभावहीन रहे, दूर रहे, फ्रॉम द इन्फ्लुएंस ऑफ प्रभाव से, ऑफ इंडियन भारतीयों के, एंड इंडियन वेज और भारतीय तौर तरीकों से। यहाँ इंडियन वेज होगा। इंसुलेटेड का मतलब होता है अछूत रहना, जो अभी मैंने आपको बताया था, आ, अन, ये देखिए एक वर्ड आया था यहाँ पर, देखिए अन, बोलने में प्रॉब्लम हो रही, अनकंटेमिनेटेड जो था ये वर्ड सेम यही अर्थ यहाँ पर इंसुलेटेड रखता है, यानी कि जो भारतीय थे और भारतीय तौर तरीके थे उनके प्रभाव से वो लोग प्रभावहीन रहे। कौन-कौन? अरबिंदो और अरबिंदो के भाई।
The Ghosh boys thus grew up practically as a English children. इस प्रकार घोष भाइयों का, घोष बॉयज़ का मतलब यहाँ पर है घोष जो भाई थे, यानी कि तीनों भाई थे, अरबिंदो, बिनॉय भूषण और मनमोहन, इन तीनों भाइयों का जो एक प्रकार से कह सकते हैं ये बड़े हुए अंग्रेजी लड़कों की भांति, जैसे अंग्रेजी लड़के अंग्रेजी सीखते हुए बड़े हुए, ऐसे ऐसे ये भी बड़े हुए। तो वही लिखा है ग्रू अप प्रैक्टिकली, बड़े हुए व्यवहारिक रूप से एज अ इंग्लिश चिल्ड्रन, एक अंग्रेजी बच्चों की तरह। At Manchester Sri Aurobindo stayed with and learned from the Reverend William H Druitt and Mrs Druitt. फिर ये मैनचेस्टर जाते हैं इंग्लैंड में अरबिंदो, और वहाँ पर ये रेवरेंड का मतलब होता है आदरणीय। वहाँ पर दो अंग्रेज़ रहते हैं, एक विलियम एच ड्रैट और उनकी एक पत्नी रहती हैं मिसेस ड्रैट। तो इनके द्वारा अरबिंदो बहुत कुछ सीखते हैं मैनचेस्टर में। Druitt was a minister of the Congress Congregational Church. Druitt कौन थे? ये कांग्रेगेशनल चर्च के मंत्री थे। होम कृष्णधन घोष न्यू, जिनको कृष्णधन घोष जानते थे, थ्रू हिज ब्रिटिश फ्रेंड्स, अपने ब्रिटिश फ्रेंड्स के माध्यम से, एट रंगपुर, रंगपुर के, यानी रंगपुर में कृष्णधन घोष का एक ब्रिटिश फ्रेंड था, उसी के माध्यम से ड्रैट को जानते थे। कौन? कृष्णधन घोष, यानी कृष्णधन घोष के आप कह सकते हैं कि परिचित वाले थे ड्रैट। तो जब मैनचेस्टर में गए अरबिंदो घोष, तो वहाँ पर ड्रैट से इनकी मुलाकात हुई और ड्रैट और उनकी पत्नी के द्वारा अरबिंदो को बहुत कुछ सीखने को मिला। द बॉयज़ वर टॉट, यानी कि उन लड़कों को सिखाया गया। लड़कों में कौन कौन थे? तीनों भाई थे, तीनों घोष भाई थे। द बॉयज़ वर टॉट, लड़कों को सिखाया गया Latin, Latin language by Druitt, Druitt के द्वारा, एंड हिज वाइफ, और उनकी पत्नी के द्वारा। आफ्टर फाइव ईयर्स, पाँच वर्षों के बाद एट मैनचेस्टर, मैनचेस्टर में यानी कि मैनचेस्टर में पाँच वर्ष बिताए। उसके बाद Sri Aurobindo proceeded to Saint Paul's London. फिर अरविंद कहाँ चले गए? सेंट पॉल्स लंदन में चले गए इन 1884 में। And remained there for another six years, और वहाँ पर अगले छः वर्ष हुए बिताते हैं। He learn Greek and spent the last three years reading literature and English poetry. He learn Greek, उन्होंने वहाँ पर ग्रीक सीखा, and spend the last three years, और अपने अंतिम तीन वर्ष वहाँ पर बिताया, रीडिंग लिटरेचर, साहित्य को पढ़ करके, एंड इंग्लिश पोइट्री, और अंग्रेजी कविताओं को पढ़ करके। While he also acquired some familiarity with the German and Italian language, हालांकि उन्होंने इसी दौरान जर्मन और इटालियन लैंग्वेज से भी परिचित हुए, यानी कि जर्मन और इटालियन इटालियन लैंग्वेज को भी उन्होंने थोड़ा बहुत सीखा। फैमिलियरिटी का मतलब होता है परिचित होना। बाई 1889, अठारह सौ नवासी तक आते आते मनमोहन हैड डिटरमाइंड, मनमोहन ने निश्चय कर लिया था, टू परस्यू, अपनाने के लिए, अ लिटरेरी कैरियर, एक साहित्यिक जीवन। And Binoy Bhushan had proved himself, और विनय भूषण ने स्वयं को प्रूव कर दिया था, स्वयं को साबित कर दिया था, अनइक्वल, असमान, to the standards necessary. Standard necessary का मतलब योग्यताएं, यानी कि जो योग्यताएं थी उसके असमान घोषित कर दिया था अपने आप को for ICS entrance, ICS entrance के लिए, यानी आईसीएस की जो प्रवेश परीक्षा होती थी उसके लिए स्वयं को आयोग घोषित कर दिया था बेनॉय भूषण ने। तीन पुत्र थे, पढ़ाई कर रहे थे, बेनॉय भूषण, मनमोहन और अरबिंदो। तो अरबिंदो, बेनॉय भूषण, मनमोहन, इनके जो पिता थे वो चाहते थे कि हमारे तीनों बेटे आईसीएस अधिकारी बने। आईसीएस जैसे आजकल आईएएस की परीक्षा होती थी, होती है, ऐसे ही पहले आईसीएस होता था। अंग्रेज़ों के दौरान आईसीएस की परीक्षा होती थी अधिकारी रैंक की। तो पिताजी इनके चाहते थे कि हमारे तीनों बेटे आईसीएस अधिकारी बने। तो अब यहाँ देखिए कि जो मनमोहन थे वो तो साहित्यिक जीवन को अपना चुके थे, यानी कि वो तो अब आईएएस नहीं बनेंगे, आईसीएस नहीं बनेंगे, उन्होंने निश्चय कर लिया, डिटरमाइंड कर लिया। बेनॉय भूषण था, वो अपने आप को मानता था कि मैं अयोग्य हूँ, मैं इस परीक्षा को क्वालिफाई ही नहीं कर सकता, यानी कि इसकी प्रवेश परीक्षा ही पास नहीं कर सकता, ऐसा वो मानता था। यानी कि दोनों बेटों ने उम्मीद तोड़ दी थी। This meant, इसका मतलब दैट कि only Aurobindo might fulfil his father's aspirations, कि अब केवल अरबिंदो ही अपने पिताजी की इच्छा को, उनकी महत्वाकांक्षा को पूरा कर सकता है। बट लेकिन टू do सो, ऐसा करने के लिए, when his father lacked money, जब उनके पिताजी के पास पैसे की कमी थी, रिक्वायर्ड यानी पैसे की कमी थी, that he studied hard for a scholarship, तो उसने स्कॉलरशिप के लिए कठिन परिश्रम किया, यानी कठिन परिश्रम किया, अध्ययन किया। चूँकि जो अरविंद घोष के पिता थे उनके पास पैसे की कमी थी, लैक्ड ऑफ मनी, पैसे की कमी थी, और आईसीएस की परीक्षा पास करनी है तो थोड़े बहुत पैसे चाहिए थे, इंग्लैंड में जाकर परीक्षा देनी होती थी। तो इसीलिए अरविंद घोष ने स्कॉलरशिप प्राप्त करने की कोशिश की और उसके लिए उन्होंने कठिन परिश्रम किया। To become an ICS officer, ICS officer बनने के लिए students were required to pass the competitive examination. Student को ज़रूरत होती थी कि वो कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन को पास करे, यानी कि अगर आपको आईसीएस अधिकारी बनना है तो आपको कंपटीशन एग्ज़ाम पास करना होता था। As well as to study, और साथ ही साथ पढ़ाई करनी होती थी, एट एन इंग्लिश यूनिवर्सिटी, अंग्रेजी विश्वविद्यालय में। ये भी ज़रूरी था कि आप अंग्रेजी विश्वविद्यालय में पढ़ाई किए हों, फॉर टू इयर्स, दो वर्षों तक, अंडर प्रोबेशन, प्रोबेशन के तहत। प्रोबेशन का मतलब होता है परिवीक्षा, परिवीक्षा, परिवीक्षा का मतलब होता है परख, जांच परख, यानी कि जांच परख के लिए आपने दो वर्षों तक यूनिवर्सिटी में पढ़ाई की हो, जो कि अंग्रेजी यूनिवर्सिटी होनी चाहिए, इंग्लिश यूनिवर्सिटी। वहाँ पर आपकी जांच परख की जाएगी कि आप अधिकारी बनने लायक हैं कि नहीं। तो अगर ऐसा किया है तो ही आप ये एग्ज़ाम दे सकते हैं आईसीएस का। Aurobindo secured a scholarship at King's College. Aurobindo ने किंग्स कॉलेज में अपनी स्कॉलरशिप को सिक्योर कर लिया, यानी कि प्राप्त कर लिया, जो कि कैम्ब्रिज में था। किंग्स कॉलेज कैम्ब्रिज से इन्होंने अपनी स्कॉलरशिप को प्राप्त किया। Under recommendation of Oscar Browning, Oscar Browning के सिफारिश पर। ऑस्कर ब्राउनिंग एक इतिहासकार थे, ब्रिटिश इतिहासकार थे और ब्रिटिश शिक्षाविद आप कह सकते हैं इनको, शिक्षाविद यानी एजुकेशनिस्ट थे।
तो इनकी सिफारिश पर इनको स्कॉलरशिप मिली। और फिर आगे क्या है, He passed the written ICS examination after a few months. कुछ महीनों बाद इन्होंने आईसीएस परीक्षा का जो रिटन एग्ज़ाम था, यानी जो रिटन पेपर था, उसको पास कर लिया। Being ranked eleventh of 250 competitors, 250 प्रतिभागियों में से इनका स्थान ग्यारहवां आया, यानी कि इन्होंने ग्यारहवीं रैंक हासिल की थी। 250 लोगों ने भाग लिया था परीक्षा में, उसमें इन्होंने ग्यारहवीं रैंक हासिल की थी। किसने? Aurobindo Ghosh ने, आईसीएस की रिटन एग्ज़ाम में। देखिए, इन्होंने परीक्षा तो पास कर ली थी, लेकिन इनका इंटरेस्ट नहीं था, ये अधिकारी नहीं बनना चाहते थे, क्योंकि ये ब्रिटिशों की सेवा नहीं करना चाहते थे। ये चाहते थे कि ब्रिटिश हमारे देश से चले जाएं, तो जाहिर सी बात है कि उनकी सेवा में नहीं जाना चाहेंगे। ये भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में कूदना चाहते थे, उसमें भाग लेना चाहते थे, आगे होता भी यही है। तो लेकिन इन्होंने पिताजी के कहने पर रिटन एग्ज़ाम पास किया। He spend the next two years at King's College. अगले दो वर्ष इन्होंने किंग्स कॉलेज में बिताए। Aurobindo had no interest in the ICS. देखिए लिखा भी है, अरविंद को कोई रुचि नहीं थी आईसीएस की परीक्षा में बैठने का, आईसीएस ऑफिसर बनने का। And came late to the horse riding practical exam. और जो प्रैक्टिकल एग्ज़ाम होता था उस समय हॉर्स राइडिंग कराई जाती थी उसमें, तो उस परीक्षा में ये लेट आए, केम लेट, वो लेट आए, देर से आए, टू the horse riding, घुड़सवारी में प्रैक्टिकल एग्ज़ाम, घुड़सवारी प्रैक्टिकल एग्ज़ाम में लेट आए। उस समय ये होता था कि अगर आप रिटन परीक्षा पास कर लेते हैं तो आपको घुड़सवारी सिखाई जाती थी, तो उसको आपको पास करना पड़ता था। अंग्रेज़, अंग्रेजी अधिकारी होने के लिए घुड़सवारी करना ज़रूरी था, सीखना ज़रूरी था। तो ये उस घुड़सवारी प्रैक्टिकल एग्ज़ाम में देर से आए, पर्पसफुली आशा करते हुए या इस उद्देश्य से टू गेट कि वो हो जाएंगे हिमसेल्फ स्वयं को, यानी स्वयं हो जाएंगे डिसक्वालीफाइड, बाहर हो जाएंगे फॉर the service, सेवा के लिए। यानी वो चाहते थे कि अगर हम देर में जाएंगे प्रैक्टिकल एग्ज़ाम में तो शायद अंग्रेज़ हमको डिसक्वालीफाई कर दें, यानी सर्विस से निकाल दें, और वो यही चाहते भी थे कि हमें सर्विस से निकाल दें। तो इसके आगे हम लोग यहाँ से नेक्स्ट पार्ट में पढ़ेंगे। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आ रही है तो इसको लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, टाटा, बाय बाय।